Hello dear, welcome back to my channel. मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ sprichualty ek divine marg 11:11 में। जैसे कि हम सबको पता है कि कल हमारा है 8/8 portal. बहुत हमारे लिए, हमारे जर्नी के लिए, आप चाहे स्पिरिचुअल हो या फिर ट्विन जर्नी में हो, हमारे लिए वो दिन बहुत ख़ास होता है। तो मैंने आपके लिए दो वीडियो ऑलरेडी बना के रखे हैं, लेकिन मैं आज आपको बताऊंगी कि आप को आखिर कल क्या करें। जैसे होता है ना कि हम बहुत सारे इनर वर्क है, बहुत सारे meditation है, लेकिन हमें हमें कन्फ्यूजन रहता है कि आ, मतलब क्या करें उस दिन। तो इसी पर मैं एक छोटा सा वीडियो लेकर आई हूँ, आपको बताऊंगी, आपको थोड़ा सा गाइड करने की कोशिश करूँगी, ठीक है। देखिए, सबके टाइम अलग-अलग होते हैं और हम इनर वर्क करते हैं, कोई शाम को करता है, कोई सुबह करता है, कोई तीन बजे, चार बजे, पाँच बजे, छः बजे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को मैं चाहूँगी कि आप स्पेशली कल एक दिन के लिए सुबह तीन बजे उठे, तीन से पाँच बजे तक आप अपना इनर वर्क करें एक दिन के लिए, क्योंकि कल बहुत अपना पोर्टल कब से ट्वेंटी सिक्स से चालू हो चुका है, लेकिन उसकी एनर्जी जो कल है बहुत ज़्यादा होंगी और इसका हम ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएंगे। तो इसकी वजह से मैं चाहूँगी कि आप बिल्कुल कल उठे, तीन बजे उठे, अगर आपसे होता है तो। लेकिन अगर आपसे तीन बजने मतलब सुबह उठना नहीं होता तो आप सुबह एट एट टाइम पर अपना meditation करें, जो भी कुछ करना है आपको वो करें, और शाम के टाइम भी, रात को भी करें। अगर आपसे ये भी नहीं होता एट एट टाइम पे, अगर आपको ऐसा लगता होगा कि अगर मैंने इस पर ये टाइम पर नहीं किया तो मुझे इसका लाभ नहीं मिलेगा, बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो बिल्कुल भी ये गलत है, ऐसा कुछ नहीं होता। आप अपने हिसाब से दिन में कभी भी करें, लेकिन अगर आपसे होता है तो हम क्यों ना वो टाइम पे करें, है ना। चाहे आप, अगर आप जॉब पे हो, बहुत सारे लोग जॉब करते हैं, उनके पास टाइम नहीं होता, तो आप दिन में कोई भी समय अपने लिए निकालें। लेकिन मैं इतना ही बोलूँगी कि ज़रूर निकालें और इस एनर्जी का पूरा पूरा बेनिफिट ले जो हमारे डिवाइन हमें दे रहे हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको रहना है पॉजिटिव कल, चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, ऐसा जो थॉट आपको निगेटिव करे, क्योंकि कल रहेंगी एनर्जी हेवी, तो बहुत सारे डिवाइन फेमिनाइन को ऐसा लगने लगेगा कि वो लो वाइब में जा रही है या फिर उन्हें बहुत ज़्यादा हेवी लग रहा है। अब ये अप, अपने अपने काम पे डिपेंड करता है कि आप ने कितना अपने ऊपर काम किया है। अब जो न्यू डीएफ है उनके लिए थोड़ा हार्ड हो सकता है, जो मिडल वाले हैं उन्हें पता है कि एनर्जी को कैसे हैंडल करना है, और जिन्होंने अच्छा खासा काम किया है उनके लिए तो ये पोर्टल बिल्कुल गोल्डन टाइम है। तो मैं यही आपको सजेशन दूंगी कि इस टाइम बस आपको पॉजिटिव रहना है।
ऐसा कोई भी थॉट ना लाए अपने दिमाग में जो नेगेटिव हो, आपको तकलीफ़ दे रहा हो, ऐसे लोगों से दूर रहे। जैसे कि आपको लगता है कि अगर मैं इससे बात कर, करूँगी तो बात बढ़ जाएँगी, बिल्कुल झगड़े से, फसाद से दूर रहे। उसके बाद आता है कि आ, पूरा दिन आप कोशिश करें कि आप साइलेंट में अपने आप में खो जाए। बिल्कुल अपना जो होता है ना सॉलिट्यूड, उसे एंजॉय करें। एक दिन, कम से कम एक दिन अपना दिल दिमाग बस पूरा सरेंडर के साथ अपने डिवाइन से अलाइन होने दे। हर एक एनर्जी को अलाउ करें अपने अंदर आने के लिए। डिवाइन को अलाउ करें कि आप मेरे ज़िंदगी में आप इंटरवेंशन कर सकते हो, मेरी ज़िंदगी आपको मैंने समर्पित कर दी है। तो बिल्कुल नेगेटिव लोगों से दूर रहे। अब कल की एनर्जी पॉजिटिव है, हमारे लिए अच्छी है और बहुत ज़्यादा हाई है, तो बहुत सारी जो डार्क एनर्जी हमें रोकने की कोशिश करेंगी और कर रही है, है ना। हम देख रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ें हमें रोक रही है, जैसे कि हमें थकान महसूस होना, जर्नी पे ट्रस्ट ना करना, ये सारी चीज़ें। तो कल भी ये आपके साथ हो सकती है। तो बिल्कुल अगर किसी भी फॉर्म में हो सकती है, आपके परिवार में भी अचानक से किसी को आप पर गुस्सा आएगा और आप भी फिर उनको उल्टा जवाब दे सकते हैं, या फिर आपके डीएम के साथ भी आपका कुछ ऐसा हो जाएगा और बाद में आपको लगेगा कि ये क्यों हो गया। तो बहुत सारी एनर्जी भी आपको रोकने की कोशिश करूँगी। तो मैं यही कहूँगी कि कल कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, आपको रहना है शांत, आपको रहना है पॉजिटिव, आपको रहना है हाई वाइब में। और इसके बाद तो अच्छा टाइम आने ही वाला है, तो बस अब थोड़े से समय के लिए क्यों हम हमारा काम बिगाड़े। तो सबसे कट ऑफ हो जाइए। और ये एक प्रकार के आपकी डिवाइन की तरफ से टेस्ट भी हो सकते हैं कि आप कितने बैलेंस हो और आप कहाँ तक आए हो। ओके, तो बिल्कुल हमें अच्छे से लेट गो करना है, शांत रहना है और अपने आप में खो जाना है, अपने सॉलिट्यूड को एंजॉय करना है और एनर्जी को अपने अंदर रिसीव करना है। ये हमारा सबसे पहला कल का काम है जो दिन भर ये चलने वाला है। जैसे हम जर्नी स्टेप बाय स्टेप पार करते हैं, लेकिन 8-8 पोर्टल ऐसा पोर्टल है कि इसकी एनर्जी हमें बहुत ज़्यादा बूस्ट कर देती है और हमें जर्नी में, हमारे असेंशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। इस दिन यूनिवर्स, यूनिवर्स की स्पेशल ब्लेसिंग हम पे रहती है, वो हमें सीधा ब्लेसिंग देते हैं, सीधा एनर्जी हम रिसीव करते हैं, क्योंकि हमारे और उनके बीच में किसी भी प्रकार की कोई बाधा नहीं रहती। ओके, तो इसीलिए आज का दिन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इससे हमें बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है।
पूरा पूरा इसका लाभ उठाना है, जो कि हमारे असेंशन में हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। देखिए दोस्तों, जिस तरह हमारा सूरज हमें धूप के रूप से पॉजिटिविटी हमें सेंड करते हैं हमारे सूरज देवता, उसी तरह हमारा स्पिरिचुअल सूरज है सीरियस, जो हमें 8 8 पोर्टल पर कॉस्मिक एनर्जी देता है। हम उस दिन सीधा कॉस्मिक एनर्जी को अपने अंदर रिसीव करते हैं। अब देखिए, अब इस दिन हम क्या कर सकते हैं, ठीक है। हमने तो, मैंने तो आपके लिए वीडियो बनाया है, लेकिन फिर भी आज मैं आपको बताऊंगी कि आप इस दिन क्या-क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले कि आप इस दिन आ, कि आप जो भी meditation करते हैं वो करें, आपको अच्छा लगता है या आप पहले से करते हो या फिर आपको ऐसा लगता है अंदर से आवाज़ आती है कि ये meditation मुझे करना है, तो आप बिल्कुल करें। अगर आप किसी भी प्रकार का कोई इनर वर्क कर रहे हो तो वो भी ठीक है, आप वो जारी रखें। अगर आप पहले से, अगर आप बहुत सालों से किसी ब्लॉकेज पे स्टक है या फिर आपको लगता है कि ये, ये मुझे छोड़ना है, ये, ये मेरे से छूट नहीं रहा, या फिर आपको कोई एक चीज़ है, एक ब्लॉकेज है, बहुत पेन दे रहा है, तो आप इस टाइम उसे रिलीज़ करें, डिवाइन से रिक्वेस्ट करें, डिवाइन को सरेंडर करें, आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आता है कि आप इस टाइम अपनी इच्छा को भी मैनिफेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि इस टाइम मैनिफेस्टेशन पावर बहुत ज़्यादा होती है। इस पोर्टल पे ज़्यादातर लोग मैनिफेस्ट मतलब मैनिफेस्ट करते हैं कुछ भी जो चाहिए आपको, आपको कुछ भी, गाड़ी, बंगला, पैसा, कुछ लोग तो डीएम को भी कर लेते हैं, ठीक है। तो आपकी मर्ज़ी, आप कुछ भी मैनिफेस्ट कर सकते हैं, जो आप मांगोगे आपको मिल जाएगा, ओके। उसके बाद आता है कि आप डिवाइन को लेटर भी लिख सकते हैं, बिल्कुल पॉजिटिव लेटर में एक भी वर्ड नेगेटिव नहीं होना चाहिए। उस लेटर को आप फ्यूचर का लेटर भी लिख सकते हैं या फिर ग्रैटिट्यूड का लेटर भी लिख सकते हैं, आपको जो चाहिए आप उसमें लिख सकते हैं। आप इस टाइम कौन सा meditation कर सकते हैं, हाँ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इस टाइम inner child healing ज़रूर करें, क्योंकि आ, इस जर्नी पे हम मतलब बेसिकली हम हमारे चक्रा को बैलेंस करते हैं, एक्टिव करते हैं, हील करते हैं। अगर आप inner child meditation करोगे तो आपका जो हार्ट चक्रा है वो एक्टिव हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा और उसकी हीलिंग भी हो जाएंगी। तो वो हमारा सेंटर होता है, अगर वो अच्छे से एक्टिव हो गया, ओपन हो गया, तो आपके बाकी के चक्रा भी अच्छे से काम करने लगेंगे, वर्क करने लगेंगे, हील हो जाएंगे, ठीक है। तो हार्ट चक्रा हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट होता है, तो आपको इस time inner child healing meditation बिल्कुल करें। मैंने बनाया है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, आप चाहे तो दूसरे चैनल से भी ले सकते हैं, यूट्यूब पे बहुत सारे हैं, ठीक है। इसके बाद आपको एक बहुत इम्पॉर्टेंट बताऊंगी कि Ra Ma Da Sa meditation है। अगर आपके पास चक्रा करने का टाइम नहीं है या फिर आप कर नहीं सकते या फिर।
कुछ भी आपका हो सकता है, टाइम नहीं है तो कम से कम आप रामादासा meditation करें, क्योंकि ये meditation चारों तरफ से काम करता है। इससे आपके चक्रा भी अलाइन होते हैं, आपका ऑरा क्लींज होता है और आपका ऑरा एकदम मतलब जितनी भी गंदगी है सब क्लीन हो जाएंगी और एक पावरफुल आपका ऑरा हो जाएगा और आप अच्छे से इस एनर्जी को अपने अंदर रिसीव कर पाओगे। एक रामादासा meditation है, बहुत पावरफुल है और इसका एक बहुत अच्छा बेनिफिट है कि इससे आपकी कुंडलिनी राइज होने में भी बहुत सारा हेल्प होता है। ओके, तो बहुत सारे लोग लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी इस टाइम करते हैं, आप भी कर सकते हैं ट्रिपल फाइव की टेक्निक लगा के, ठीक है। अगर आप एट एट टाइम पे meditation कर रहे हो या फिर कुछ मांग रहे हो, मैनिफेस्टेशन कर रहे हो, तो एक टाइम पे एक ही विश करना, ठीक है। एक सुबह करना और एक शाम में करना। बहुत सारी लिस्ट नहीं लगाना, मुझे ये चाहिए वो चाहिए ये चाहिए, बिल्कुल नहीं, एक टाइम पे एक करना। इस दिन आप सूर्य मंत्रा ज़रूर सुने, चांट नहीं कर सकते हैं तो बिल्कुल आप सुने पंद्रह बीस मिनट, जब भी आपको ऐसा लगे कि आप नेगेटिव हो रहे हो या फिर लो वाइब में जा रहे हो, तो ये जो सूर्य मंत्रा है ये आपको हेल्प करेगा पॉजिटिव रहने में, ठीक है। तो बहुत सारे मंत्रा है सूर्य के यूट्यूब पे, आप कोई भी सुन सकते हैं। और वैसे भी इस दिन सूर्य की एनर्जी बहुत ज़्यादा रहती है, क्योंकि इस दिन सूर्य अपनी घर यानी अपनी सिंह राशि में एंटर होंगे। इस दिन सूर्य की एनर्जी बहुत हाई होंगी। एट एट पोर्टल का नाम ही लायंस गेट है, तो क्यों ना क्यों ना हम इस दिन सूर्य चांट सूर्य मंत्रा का चांट करें, या फिर चांट नहीं होता आपसे तो आप सुने, इससे भी आपको बेनिफिट मिलेगा। अगर आपसे हो रहा है तो इस टाइम रामादासा तो बिल्कुल करें। मैं रामादासा आपको हाईली रिकमेंड करूँगी, मैंने बनाया है, मैं उसका भी लिंक आपको दे दूँगी। मैनिफेस्टेशन कैसे करना है मैं उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। देखिए, आप इस टाइम पे राइट बर्न वाली भी प्रोसीजर कर सकते हैं, या फिर आप डायरी में अपने लिखे, आप अपनी मैनिफेस्टेशन अपनी विशेष लिखे, उसे रख दीजिए। जब वो पूरी हो, होने तक उसे फाड़ना नहीं, जलाना नहीं, या फिर वो पानी में हम जब मोमबत्ती रखते हैं वो भी आप कर सकते हैं। बहुत सारे मैनिफेस्टेशन इस टाइम चलते हैं और वो पूरा भी होते हैं। देखिए, मैनिफेस्टेशन का कोई एक ये नहीं है, लिमिट नहीं है। आप पैसे मांगे, एग्ज़ाम क्रैक करने की विश मांगे, शादी मांगे, आ, लेकिन ये तभी पूरी होंगी जब आप पॉजिटिव रहोगे, ठीक है। तो इसको मांग कर मतलब मैनिफेस्टेशन जब असर करता है कि आप ये करें और लेट गो कर दीजिए, उसके पीछे भागना नहीं है, ओके। और रही डीएम की बात, अगर आप डीएम को मैनिफेस्ट करोगे तो डीएम शायद आ भी जाएगा, लेकिन वो सिर्फ आएगा और आपको ट्रिगर करके जाएगा, क्योंकि डीएम के लिए एक ही है कि हम हमारे इशू हील करें और तभी वो परमानेंटली आएगा। वैसे तो मैनिफेस्टेशन उस पर कोई काम नहीं करेगा, मुझे ऐसा लगता है। बाकी आपकी इच्छा है, आपकी मर्ज़ी है, क्योंकि जब तक हम हमारे इशू हील नहीं करेंगे वो आएगा, बिल्कुल आएगा और आपको और एक ट्रिगर दे के चला जाएगा और फिर आप फिर से आ, मतलब आपको लगेगा कि ये तो फिर से चला गया है। तो इसीलिए मैं कहती हूँ कि हमेशा अपना इनर वर्क करें, अपनी एनर्जी को हाई करें, अपनी वाइब्रेशन बढ़ाएँ, अपने इशू बिल्कुल रिलीज़ कर दीजिए, क्लियर कर दीजिए, अपने चक्रास को हील कीजिए, बिल्कुल प्योर हो जाइए और तभी वो बिना मैनिफेस्टेशन किए बिना भी आपके तरफ एक चुंबक की तरह खींच खींचता चला आएगा। तब आपको उसे मांगने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि उसे मांगना भी नहीं है, वो तो आपके अंदर ही है, वो आपका है और आपका ही रहेगा। तो ठीक है, फिर भी बहुत सारी डीएफ मांगती है। ये था छोटा सा वीडियो। अगर आपको कुछ भी क्लियरिटी मिली हो तो बिल्कुल मुझे बहुत खुशी होगी कि मैंने आपकी मदद की। मैं यही चाहूँगी इस पोर्टल पे सारी डीएफ को सारे डीएम मिल जाए, जिनकी शादी हो सक हो सकती उनकी शादी हो जाए और जिनकी नहीं हो सकती उनका हारमोनियस यूनियन हो जाए, उनके डिवाइन मस्कुलाइन उन्हें मिल जाए। लेकिन इससे पहले आपको पहले डिवाइन से अपना मिलन करना होगा, डिवाइन से आपको मर्जिंग करनी होगी, उनके साथ यूनियन करना होगा, उसके बाद सारी चीज़ें होती है। तो यही था आपके लिए वीडियो। भगवान आपकी सब इच्छा पूरी करे, इस 8/8 portal में आपकी जर्नी को पूरी करे, इजी बना। लास्ट में ये बात बोलूँगी आपको कि अगर आप मैनिफेस्टेशन कर रहे हो तो अपनी चॉइस को बिल्कुल क्लियर रखें, ताकि आपको जो चाहिए डिवाइन आपको वही दे सके। अगर आपकी चॉइस क्लियर नहीं रहेंगी तो मे बी आपका मैनिफेस्टेशन भी काम ना करे। ओके, अपना ध्यान रखना और चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना।